या फिर उनकी फोटो के साथ पैड लगाने की तस्वीरों को सोशल मिडिया पर साजा कर रहे हर कोई अपनी मा के लिए पैड लगा रहा है चाहे वो अमीर हो या गरीब चाहे वो कामकाजी महला हो या गहने इस अभ्यान ने सबको मा के प्रती अपना स्नेह जताने का समान अवसर दिया है वो अपनी तस्वीरों को हैश्टेग प्लांट फॉर मदर और हैश्टेग एक पैड मा के नाम इसके साथ साजा करके दूसरों को प्रेलित कर रहे हैं साथियों इस अभ्यान का एक और लाव होगा धर्ती भी मा के समान हमारा ख्याल रखती है धर्ती मा ही हम सबके जीवन का अधार है इसलिए हमारा भी कर्तवे हैं कि हम धर्ती मा का भी ख्याल रखे मा के नाम पैड लगाने के अभ्यान से अपनी मा का सम्मान तो होगा ही होगा धर्ती मा की भी रख्षा होगी पिछले एक दसक में भारत में सब के प्रयास से वनक्षेत्र का अभूत पुर्व विस्तार हुआ है अम्रित महोत्सव के दवरान देश भर में साथ हजार से ज़्यादा अम्रित सरोगर भी बनाए गए हैं अब हमें ऐसे ही मा के नाम पर पैड लगाने के अभ्यान को गति देनी है मेरे प्यारे देश स्वास्यों देश के अलग-अलग हिस्सों में मनसुन तेजी से अपना रंग बिखेर रहा है और बारिस के इस मौसम में सब के घर में जिस चीज की खोज शुरू हो गई है वो है छाता मन की बात में आज मैं आपको एक खास तड़के छातों के बारे में बताना चाहता हूँ ये छाते तयार होते हैं हमारे केरला में वैसे तो केरला की संस्कूरूती में छातों का विशेश महत्व है च्छाते वहां कई परंपराओं और विदी विधान का एहम हिस्सा होते हैं लेकिन मैं जिस च्छाते की बात कर रहा हूँ वो है कार्थुम्बी च्छाते और इन्हें तयार किया जाता है किरला के अट्टापडी में ये रंग बिरंगे च्छाते बहुत शांदार होते हैं और खासियत ये कि इन च्छातों को किरला की हमारी आदिवासी बहने तयार करती है आज देश भर में इन च्छातों की मांग बढ़ रही है इनकी ओनलाइन बिक्री भी हो रही है इन च्छातों को वट्टालक की सहकारी कृष्षी सोसाइटी की देखरेक में बनाये जाता है इस सोसाइटी का नेतरुत्व हमारी नारी शक्ती के पास है महिलाओं के नेतरुत्व में अट्टा पड़ी के आदिवासी समुधाय ने एंट्रप्रिनर्शिप की अध्भूत मिशाल पेश की है इस सोसाइटी ने एक बैम्बू हेंडिक्राप्ट यूनिट की भी स्थापना की है अब ये लोग एक रिटेल आउटलेट और एक पारंपारी कैफे खोलने की भी तैयरिग में है इनका मकसद सिर्फ अपने छाते और अन्य उत्पात बेचना ही नहीं है बलकि ये अपनी परंपरा अपनी संस्कृती से भी दुनिया को परिचीत करा रहे है आज कार्थुम भी छाते केरला के छोटे से गाउं से लेकर मल्टी नेशनल कंपनियों तक का सफर पूरा कर रहे है लोकल के लिए वोकल होने का इससे बहत्री नुदारान और क्या होगा मेरे प्यारे देश्वासियों अगले महिने इस समय तक पेरीस ओलेंपिक शुरू हो चुके होंगे मुझे विश्वास है कि आप सब भी ओलेंपिक खेलों में भारतियों खिलाडियों का उत्सा बढ़ाने का इंतजार कर रहे होंगे मैं भारतिय दल को ओलेंपिक खेलों की बहुत बहुत सुप्रामनाई देता हूँ हम सब के मन में टोक्यो ओलेंपिक की यादे अब भी ताजा है टोक्यो में हमारे खिलाडियों के प्रदर्सन ने हर भारतियों का दिल जीत लिया था टोक्यो ओलेंपिक के बाद से ही हमारे एकलिट्स पैरिस ओलेंपिक की तैयारों में जीजान से जुटे हुए थे सभी खिलाडियों को मिला दे तो इन सबने करीब 900 900 इंटरनेशनल कंपेडिशन में हिस्था लिया है ये काफी बड़ी संख्या है साथियों पैरिस ओलेंपिक में आपको कुछ चीजें पहली बार देखने को मिलेगी शुटिंग में हमारे खिलाडियों की प्रतिवा निखर कर सामने आ रही है टेबल टेनिस में मैन और विमेन दोनों टीमें क्वालिफाई कर चुकी हैं भारतिये शॉटगन टीम में हमारी शुटर बेटियां भी शामिल है इस बार कुस्ती और गुडस्वारी में हमारे दल की खिलाडि उन केटेगरिज में भी कम्पिट करेंगे जिन में पहले वे कभी शामिल नहीं रहे इससे आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि इस बार हमें खेलों में अलग लेवल का रोमांच नजर आएगा आपको ध्यान होगा कुछ महिने पहले वर्ल पारा एटलेटिक्स चैंपिन्शिप में हमारी बेस पर्फॉर्मस रही है वहीं चेस और बेर्मिंटन में भी हमारे खिलाडियों ने पर्चम लहराया है अब पूरा देश ये उमीद कर रहा है कि हमारे खिलाडी आलेम्पिक्स में भी बहत्रीन प्रदर्शन करेंगे इन खेलों में मैडल्स भी जितेंगे और देश वाज़ों का दिल भी जितेंगे आने वाले दिनों में मुझे भारतिये दल से मुलाकात का अवसर भी मिलने वाला है मैं आपकी तरप से उनका उत्सा वर्दन करूँगा और हाँ इस बार हमारा हैस्टेग चियर फर भारत है इस हैस्टेग के जरिए हमें अपने खिलाडियों को चियर करना है उनका उत्सा बढ़ाते रहना है तो मोमेंटम को बनाए रखिए आपका ये मोमेंटम भारत का मैजिक दुनिया को दिखाने में मदद करेगा मेरे पहरे देश्वाचियों मैं आप सभी के लिए एक छोटी सी ओडियो क्लिप प्ले कर रहा हूँ जिसमें हम बात करेंगे क्वेट भारत संस्कृति के बारे में और उस रिश्टी के बारे में जो दोनों देशों को अलग अलग शेत्रों में जोड़ता है इस रेडियो कारिकम को सुनकर आप भी हैरत में पड़ गए ना तो आईए आपको इसके पीछे की पूरी बात बताते हैं दरसल ये कुवेट रेडियो के एक प्रसारण की क्लीप है अब आप सोचेंगे कि बात हो रही है कुवेट की तो वहाँ हिंदी कहां से आगई दरसल कुवेट सरकार ने अपने नेशनल रेडियो पर एक विशेश कारिकम शुरू किया है और वो भी हिंदी में कुवेट रेडियो पर हर रविवार को इसका प्रसारण आधे गंटे के लिए किया जाता है इसमें भारतिय संस्कृती के अलग-अलग रंग शामिल होते हैं हमारी फिल्में और कला जगत से जूड़ी चर्चाएं वहां भारतिय समुदाय के बीच बहुत लोगप्रिया है मुझे तो इहां तक बताया गया है कि कुवेट के स्थानिय लोग भी इसमें खूब दिल्चस्पी ले रहे हैं मैं कुवेट की सरकार और वहां के लोगों का रजय से धन्यवात करता हूँ जिनोंने ये शांदार पहल की है साथियों आद दुनिया भर में हमारी संस्कृति का जिस तरह गवरवगान हो रहा है उससे किस भारतिय को खुशी नहीं होगी अब जैसे तुर्कमेनिस्तान में इस साल मैं महा के राष्टिय कभी की तिन सोवी जन्मेजन्ती मनाई गई इस अफसर पर तुर्कमेनिस्तान के राष्टपती ने दुनिया के 24 प्रसिद्ध कवियों की प्रतिमाओं का अनावरण किया इन में से एक प्रतिमा गुर्देव रविंद्रना टैगोर जी की भी है ये गुर्देव का सम्मान है भारत का सम्मान है इसी तरह जून के महिने में दो केरेबियाई देश सुरिनाम और सेंट विंसेंट एंड ग्रिनाडिस ने अपने इंडियन हेरिटेज को पूरे जोस और उत्सा के साथ सेलिब्रेट किया सुरिनाम में हिंदुस्तानी समुदाय हर साल पांच जून को इंडियन एर्राइवल डे और प्रवासी दीन के रुप में मनाता है यहां तो हिंदी के साथ ही बोजपूरी भी खूब बोली जाती है सेंट विंसेंट एंड ग्रिनाडिस में रहने वाले हमारे भारतिय मुल्के भाई बहनों के संख्या भी करीब 6,000 है उन सब को अपनी विरासत पर बहुत गर्व है एक जून को इन सब ने इंडियन एर्राइवल डे को जिस दुमदाम से मनाया उससे उनकी ये भावना साब जलकती है दुनिया भर में भारतिय विरासत और संस्कृति का जब ऐसा विस्तार दिखता है तो हर भारतिय को गर्व होता है साथियों इस महिने पूरी दुनिया ने दस्वे योग दिवस को भरपूर उत्सा और उमंग के साथ मनाया है मैं भी जम्मू कश्मीर के स्रीनगर में आयोजीत योग कारकम में शामिल हुआ था कश्मीर में युवाओं के साथ साथ बहनों बेटियों ने भी योग दिवस में बढ़ चटकर के हिस्सा लिया जैसे जैसे योग दिवस का आयोजन आगे बढ़ रहा है नए नए रेकॉर्ड्स बन रहे हैं दुनिया भर में योग दिवस ने कई शांदार उपलब्दियां हासिल की है साथ जी ने